Hello students, आज हमने chapter 5 की exercise 5.1 करी थी जिसमें कुछ properties थी properties ये थी कि अगर हम किसी भी number को 1 से divide करेंगे तो हमारा जो dividend होगा वही question बन जाएगा जैसे 8 को 1 से divide किया तो मेरा answer 8 आएगा 56 को 1 से divide किया तो मेरा answer 56 आया 148 को 1 से divide किया तो मेरा answer 148 ही आया फिर दूसरी property थी अगर किसी भी number को मैं उसी number से divide करते हूँ यानि मेरा dividend और divisor दोनों same हो तो मेरा answer क्या आएगा 1 दोनों number अगर same हो और same number को मैं divide कर रहे हूँ तो मेरा answer क्या आएगा 1 1 इधर भी देखे 1 144 को अगर मैं 444 से divide कर रही हूं तो मेरा answer क्या आ रहा है 1 ही आ रहा है अभी कुछ बच्चों को confusion है कि dividend क्या होता है, divisor क्या होता है question क्या होता है तो ये 18 को अगर मैं 6 से divide करती हूं तो 18 मेरा dividend है 6 divisor है 3 quotient है और 0 मेरा remainder है this is quotient and this is remainder this is not question and reminder This is quotient and this is remainder ठीक है, dividend, divisor, quotient, remainder फिर एक property थी, अगर मेरा dividend Sorry, अगर मेरा divisor 0 है Divisor 0 जैसे 9 9 divided by 0 तो मेरा answer क्या होगा? यह possible ही नहीं है Answer कुछ हो गए नहीं क्योंकि Divisor कभी भी 0 नहीं हो सकता Divisor कभी भी 0 नहीं हो सकता तो यह possible नहीं है लेकिन हा, dividend जरूर 0 हो सकता है जैसे यह 0 divided by 16 करेंगे तो 0 आएगा लेकिन अगर 9 divided by 0 करोगे तो वो कभी भी wrong है यह 0 divided by 16 तो 0 है लेकिन 16 divided by 0 यह possible नहीं है आपका dividend 0 हो सकता है लेकिन आपका divisor कभी भी 0 नहीं होगा तो यह कुछ 4 properties थी इनके basis पे मैंने यह question कराए थे एक बार और समझा देती हूँ एक single number को लेके ही जिसे 216 को अगर 1 से divide करना है तो हमारा 216 आएगा 216 को अगर 216 से करना है तो 1 answer आएगा 216 divisor 0 है वो possible नहीं है लेकिन अगर dividend 0 है और 216 से divide करना है तो मेरा answer क्या आएगा 0 आएगा तो इन 4 properties के हिसाब से मैंने आपको यह questions कराए थे फिर उसके बाद मैंने आपको सिखाया था 10, 100 and 1000 से divide करना ओल राइट 10 से divide कर रहे है 10 में कितनी 0, 1, 0 तो पीछे की 1 digit हो गई हमारी remainder और बच्यू digit question यह देखो 569 को देखो 10 है तो पीछे की 1 digit 9 मेरा remainder और बाकी बच्यू digit question अगर 100 से कर रहे हूं तो 100 में 2 0 तो पीछे की 2 digit मेरी remainder और बाकी की बच्यू digit question पीछे की 2 digit 12 मेरी remainder और बाकी बच्यू digit question पीछे की 2 digit मेरी remainder और बाकी बच्यू digit question ऐसी thousand की बात करें तो thousand में three zero होती है तो three digit पीछे की three digit मेरा remainder और बाकी आगे की बच्चियों digit question three digit मेरा remainder और बाकी आगे की बच्चियों digit question three digit remainder 896, 147 क्या बन गया? लेकिन अगर एक चीज़ जिसमें बच्चे confuse हो रहे थे आज की class में वो ये कि मैम ने पीछे three zero बच्ची है लेकिन मैम ने only one zero लगाई है तो वो possible है चाहे आप three zero को single zero भी लिख सकते हो double zero को भी आप single zero लिख सकते हो कोई problem नहीं है देखो या three zero बच्ची थी लेकिन remainder zero ही लिखा चाहे three time zero लिखो चाहे single time zero लिखो बात एक ही है तो इसी तरीके से मैंने आपको ये questions कराये ते आज की exercise में बाकी बच्चों वे questions आपके home work अच्छे से practice करना कुछ problem हो तो आप मुझसे call करके पूछ सकते हो thank you